आज की डेट में किसी भी ऑनलाइन बिजनेस में जो सबसे इंपॉर्टेंट स्किल है वो है digital marketing स्किल, कि किस तरीके से आप अपनी वेबसाइट पे अपने ऑनलाइन बिजनेस में ट्रैफिक लेके आते हो, किस तरीके से आप अपने ट्रैफिक को ट्रस्ट दिलाते हो और किस तरीके से आप अपने कस्टमर्स को बार-बार कस्टमर्स बनाते हो। और इसी चीज़ को कम प्राइस में इफेक्टिवली सिखाने के लिए हमने आप सभी के लिए digital marketing course बनाया है, जो कि स्पेशली ऑनलाइन सेलिंग के लिए है। मतलब जो रियल एस्टेट के लिए नहीं है, digital marketing 10 जगह यूज़ हो सकती है। हमने इसको स्पेशली सोशल कॉमर्स और E-commerce के लिए बनाया है, ताकि किसी भी बंदे को कोई फिजिकल प्रोडक्ट ऑनलाइन बेचना है या सोशल मीडिया में बेचना है या E-commerce में बेचना है, वो इजीली कम पैसे में ऑनलाइन digital marketing करके सेल्स ला सके और अपने बिजनेस को ग्रो कर सके। देखिए, अगर digital marketing पे इन्वेस्ट किया जाए हैवीली तो कोई भी आदमी इजीली digital marketing कर सकता है, किसी एजेंसी को हायर कर सकता है, फेसबुक एड्स में पैसा डाल सकता है, गूगल एड्स में पैसा डाल सकता है। लेकिन असली चैलेंज होता है कि बिना इन्वेस्टमेंट किए या कम इन्वेस्टमेंट में आप किस तरीके से digital marketing करो और सेल्स लेके आओ। और यही चीज़ हम इस कोर्स में ऐड किए कि कैसे आप बिना पैसों के या कम पैसों के digital marketing करो, सेल्स लेके आओ और इजीली अपने बिजनेस को ग्रो करो। तो ये जो digital marketing का कोर्स है ये स्पेसिफिकली online selling business या E-commerce बिजनेस वालों के लिए है, जो सोशल मीडिया में या E-commerce में प्रोडक्ट सेल आउट करते हैं। अब मैं आप सभी को बताऊंगा कि क्या-क्या हम इस कोर्स के अंदर जानेंगे। सबसे पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन दूंगा digital marketing का कि एक्चुअल में digital marketing होती क्या है। मैं आपको digital marketing का प्रोसेस बताऊंगा कि क्या स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है, ताकि आपको एक बेसिक थ्योरी पता चल जाए। फिर मैं आपको बेसिक लेवल से डिजाइनिंग बताऊंगा कि डिजाइनिंग कैसे करते हैं। डिजाइनिंग सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, क्योंकि किस, कोई भी आप marketing करते हो, कुछ भी करते हो, तो उसके लिए आपको एक क्रिएटिव बनाना पड़ता है। वो क्रिएटिव अच्छा रहेगा तो आपकी marketing कैंपेन अच्छी रहेगी। फिर उसके बाद मैं आप सभी को बताऊंगा कि एकदम बेसिक लेवल से क्या-क्या स्टेप्स लेना चाहिए इनिशियल लेवल पे marketing करने के लिए, फ्री ऑफ कॉस्ट marketing करने के लिए। फिर मैं आप सभी को बताऊंगा कि व्हाट्सएप पे कैसे marketing किया जा सकता है, फ्री में कैसे marketing किया जा सकता है, पे करके कैसे marketing किया जा सकता है, बल्क में कैसे marketing किया जा सकता है। फिर मैं आप सभी को बताऊंगा कि कंटेंट marketing कैसे करते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि टेलीग्राम पे marketing कैसे करते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि इन्फ्लुएंसर marketing कैसे करते हैं। फिर हम जानेंगे कि फेसबुक एडवर्टीजमेंट एक्चुअली में कैसे रन होती है। मैं फेसबुक एड्स के बारे में बहुत डीप जाके बताने वाला हूँ। और फिर मैं आप सभी को बताऊंगा कि गूगल एडवर्टीजमेंट किस तरीके से होने वाली है। इस कोर्स में हम ये भी ऐड करेंगे कि किस तरीके से आप व्हाट्सएप पे ऑटोमेशन कर सकते हो, किस तरीके से आप बल्क व्हाट्सएप मैसेजिंग कर सकते हो, किस तरीके से आप और भी अलग-अलग टूल्स को यूज़ कर सकते हो। तो digital marketing जो है वो दो तीन चीज़ों से होती है। एक तो होती है आपकी क्रिएटिविटी, कि आप कितना अच्छा डिज़ाइन क्रिएट करते हो, एडवर्टीजमेंट क्रिएट करते हो, एक चीज़ है। दूसरी चीज़ होती है आप कौन-कौन से सॉफ्टवेयर्स को जानते हो और कितने अच्छे से जानते हो।
सॉफ्टवेयर की नॉलेज बहुत मैटर करती है क्योंकि सॉफ्टवेयर से ही marketing कैंपेन लॉन्च होता है। और जो तीसरी चीज़ है वो होता है आपका परसेप्शन, आपका आइडिया कि आपके कस्टमर्स को एक्चुअली में चाहिए क्या, आपका आइडिएशन। और ये तीसरी चीज़ जो होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि अगर आपको कस्टमर के दिमाग की बात पता चल गई कि कस्टमर्स किस चीज़ पे रिएक्ट करते हैं, तो आप किसी भी क्रिएटिव के साथ, किसी भी सॉफ्टवेयर के साथ अच्छा marketing कैंपेन लॉन्च कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आपको इन्वेस्ट करना पड़े या ना करना पड़े, हमेशा इन्वेस्ट digital marketing में ग्रोथ स्टेज में किया जाता है। पाँच हज़ार लोगों तक के तो आप ऐसे ही पहुंच जाओगे। अब दोस्तों बहुत सारे लोगों की क्वेरी है कि इस कोर्स को बाय कैसे किया जाए, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताता हूँ। सबसे पहले आप हमारी वेबसाइट पे जाइए। हमारी वेबसाइट पे जाने के बाद आप कोर्सेज पे क्लिक कीजिए। कोर्सेज में आपके सामने हमारे जितने भी कोर्सेज है वो आ जाएंगे। आप सिंपली digital marketing course पर क्लिक कीजिए, आपको कोर्स का पेज आएगा। कोर्स के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आपको इस पेज पे दिख जाएगी। अब सिंपली यहाँ पे एनरोल नाउ का बटन है, आप एनरोल नाउ के बटन पर क्लिक कीजिए। आपको अपने खुद का एक लॉगिन अकाउंट बनाना पड़ेगा, आपको वहाँ पे साइन अप करना पड़ेगा। आप इजीली अपना एक अकाउंट क्रिएट करिए, साइन अप कीजिए। साइन अप करने के बाद आपको वहाँ पे पेमेंट गेटवे का ऑप्शन आ जाएगा, आपको सिर्फ वहाँ पे पेमेंट करना है एंड then आपका कोर्स जो है वो बुक हो चुका होगा। अब आपको एक ईमेल आ गया होगा कॉन्ग्रेचुलेशंस का, जहाँ पे कोर्स की इन्फॉर्मेशन भी आ गई होगी। अब दोस्तों कोर्स एक्सेस करने के लिए आपको सिंपली लॉगिन करना है डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में लॉगिन करने के लिए लॉगिन पे जाइए, अपना क्रेडेंशियल्स डालिए। जैसे ही आप डालेंगे वहाँ पे कोर्सेज का ऑप्शन आपको आ जाएगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड वहाँ पे आपको आपका कोर्स दिख जाएगा। कोर्स में जाने के बाद आप लाइन से वहाँ पे वीडियोस देख सकते हैं और अपना सर्टिफिकेट भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। एक और चीज़, इस कोर्स से आप ऑनलाइन अर्निंग भी कर सकते हो। वो इस तरीके से यहाँ पे आपको एक अफिलिएट लिंक मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि आप इस कोर्स को आगे रीसेल करें या आपके अंदर भी बहुत सारे लोग हैं जो digital marketing के बारे में जानना चाहते हैं, आप उनको बेचें, तो आप सिंपली इस लिंक को कॉपी करके इस लिंक के थ्रू सेलिंग कर सकते हैं। इस लिंक से अगर आप कोई भी कोर्स सेल करते हैं तो आपको उसका 50% कमीशन मिलेगा। सपोज अगर कोर्स वन थाउजेंड रुपीज़ का है तो सीधा-सीधा फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपके बैंक अकाउंट पे क्रेडिट हो जाएगा। तो ये हमारा अफिलिएट प्रोग्राम है। आप सिंपली अफिलिएट marketing करके भी ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं, लोगों को सिखा के भी ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं, कोर्स से सीख के भी अपने खुद का बिजनेस ग्रो कर सकते हैं। तो I am sure आप में से बहुत सारे लोग जो ऑनलाइन बिजनेस करते हैं, सोशल मीडिया में प्रोडक्ट सेल करते हैं, अपनी खुद की E-commerce website पे प्रोडक्ट सेल करते हैं या करना चाहते हैं, उनके लिए ये कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट होगा। उनके लिए हमने भी बहुत अच्छी रिसर्च की हुई है एंड डेफिनेटली अगर आप इस कोर्स को बाय करते हो तो आपको एक वैल्यू मिलेगी, जो वैल्यू लाइफ टाइम आपके साथ रहेगी, जो वैल्यू हो सकता है कि आपके बिजनेस को क्रिएट करे, आपके बिजनेस को स्टार्ट करे या आपके बिजनेस को चेंज कर दे। I hope आप सभी हमारे कंटेंट पर भरोसा करेंगे और हमारे साथ इसी तरीके से जुड़े रहेंगे। See you on the other side.